हमने ले लिया है एक बाउल बाउल में हम सबसे पहले डालेंगे घर में यूज होने वाला जो आमतरप हमारे पास होता ही है बेसन का ये एक से डेड़ चमच हमने ले लिया है बेसन ये एक अच्छा स्क्रबर का काम करता है हमारी स्किन के लिए साथ ही हम एड़ करेंगे एक से पाल दी हमारी स्किन को बहुत थी गलॉइंग और शाइनिंग बनाती है साथ ही हमने इसमें एड़ कर लिया है और इंज पील का पाउडर जो की हमने तुखा कर रखा था उसकी वीडियो हम अलग से अपलोड कर देंगे इन सब चीजों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और यह बात ध्यान में रखनी है कि हमें इसको उपर की तरफ लगाना है या सर्कुलर मोशन में लगाना है लेकिन कभी भी हमें पैक लगाते समय स्किन के उपर से नीचे की तरफ मूव नहीं करना है इससे हमारी स्किन बहुत लूज या नीचे को लटेने लगती है नीचे से उ हमारी जो skin है बहुत ज्यादा glowing हो जाएगी और इसमें जो extra dust है वो निकल जाएगी देखिए हर तरफ से हमें अच्छे से इसको रब करना है पांसे साथ मिंट अच्छे से रब करेंगे तो हमारी skin बहुत ही ज्यादा glow करने लगेगी इसी तरह हम ये पैक अपने face पर और arms पर भी apply कर सकते हैं ये एक बहुत ही natural उपाय है जिसका हमारी skin को कभी भी कोई नुकसान नहीं होगा और एक अच्छा scrubber का काम करता है कर्ड जो हमने इसमें यूज किया है वह हमारी skin को soft और मुलायम बना देता है देखे इसको हमने अच्छे से रब कर लिया था अब हम इसे 5-10 मिनट के लिए छोड़ देंगे जब ये थोड़ा dry हो जाएगा तब हम इसको थोड़ा सा रब करते हुए wash कर लेंगे पहले इसको देखे हमने इसको अच्छे से रब कर लिया है अब हम साथ में थोड़ा थोड़ा वाटर लगाते हुए इसको रब करते जाएंगे जिससे कि हमारी जो dust है वो remove हो जाए और skin बहुत ही glowing हो जाएगी देखिए ऐसे रब करते करते हैं थोड़ा थोड़ा वाटर लगाते जाएंगे और इसको circular motion में रब करते जाएंगे rubbing करते हैं में ध्यान रखना है कि जो rubbing करते हैं हम बहुत ही softly करनी हैं बहुत heart rubbing नहीं करनी है कि जिससे हमारी skin पर रैशी सोजाएं बहुत softly इसको rub करना है देखिए result आपके सामने है अब ही हम इसको hand towel से या किसी सूखे कपड़े से अच्छे से clean कर लेंगे अमीद करते हूं कि आपको हमारा यह idea अच्छा लगा होगा यह हफ़ते में एक स्या दो बार या तीन बार भी यूज़ कर सकते हैं इसका हमारी skin पर कोई गलत effect नहीं होगा अमीद करते हूं कि आपको हमारी यह video अच्छी लगी होगी तो please like share comment